चलिए तीन दिन बचे हैं आपका corporate account. सर अब मैं हर चैप्टर को एक प्रोबेबिलिटी बेसिस पे मैं डिस्कस कर लेता हूं कि सर यूनिट वन में से कौन-कौन से चैप्टर किसके चॉइस में आएगा, बाकी चैप्टर करना आपका चॉइस रहेगा, ठीक है, एक प्रोबेबिलिटी बेसिस पे। सबसे पहले सर यूनिट नंबर वन हमारा जो आ सकता है, क्योंकि बहुत बच्चों को यह भी जानना है कि कौन से वर्सेस किसमें चैप्टर में क्या चॉइस रहेगा। Share capital, preference share capital, bonus और बीबी बायबैक वर्सेस जो रहेगा डिबेंचर, दोनों इशू और रिडेम्पशन दोनों, और इसॉप, और आपका एक है अंडरराइटर। ये इस तरीके से ऑप्शन में आने के चांसेस है। और साहब ये पंद्रह नंबर का सवाल बनेगा, ठीक है। एक थोड़ा सा मैं आपका हेल्प कर रहा हूं, और ये मैं ये नहीं कह रहा हूं कि हंड्रेड परसेंट यही आएगा, ये प्रोबेबिलिटी रहती है, इस टाइप का पे, पेपर डिजाइन होता है। अब कुछ बच्चे, जो बच्चे बिल्कुल भी नहीं पढ़े थे, बहुत कम सिलेबस किया, वो इस बेसिस पे चूज कर सकते हैं। लेकिन फिर भी मैं इसमें से ये भी बता देता हूं कि आसान आसान चैप्टर कौन सा है जिसको कि आप एक से डेढ़ घंटे में खत्म कर सकते हैं। जैसे आप खत्म कर सकते हैं बोनस, बायबैक, रिवीजन वीडियो देखिए तो ये बड़े जल्दी खत्म किए जा सकते हैं। हाँ, शेयर कैपिटल में टाइम लगेगा, और इसमें से आप इसॉप और अंडरराइटर बहुत जल्दी खत्म कर सकते हैं। डिबेंचर में टाइम लगेगा, और सर डिबेंचर के अंदर ना एक्स इंटरेस्ट और कम इंटरेस्ट और कन्वर्जन वाला टॉपिक जरूर करके जाइए। एक्स इंटरेस्ट, कम इंटरेस्ट और कन्वर्जन वाला। सिंकिंग फंड आता है तो सिंकिंग फंड थोड़ा सा टफ पड़ जाता है, इसलिए मैं इग्नोर करके चल रहा हूं, आता है एग्जाम में लेकिन वो ठीक है। यूनिट नंबर वन के आपको समझ में आ गया। ऐसे आ जाते हैं unit number two, final account आपका इसमें से आ सकता है सीएफएस चॉइस में, और ये पंद्रह पंद्रह नंबर के सवाल बनाए, पच्चीस नंबर का यूनिट है, ये ध्यान रखिएगा। ये पंद्रह पंद्रह नंबर के सवाल बन जाएंगे, ये वाले दोनों पंद्रह नंबर के भी आ सकते हैं, दस नंबर के भी आ सकते हैं। और इसके साथ साथ आपका आएगा ईपीएस, ईपीएस के साथ आपका कुछ थ्योरी आ सकता है या रेशियो आ सकता है।
इस टाइप के आपके क्वेश्चंस इसमें से बनाए जा सकते हैं 25 नंबर का, क्योंकि इसके अंदर सिर्फ कैश आपका फाइनल अकाउंट है, सीएफएस। लेकिन आप जब देखेंगे तो वहां बोलेगा सोल प्रोपराइटर का, इंडिविजुअल का, या फिर और किसी तरीके से आपका बोला गया है कि डुअल मेथड वगैरह बुक में है, लेकिन है मिला जुला के सारी बातें वही कह रहे हैं। तो ईपीएस कौन सा है सर हमारा? एएस ट्वेंटी है। तो ये 25 मार्क्स का क्वेश्चन बन सकता है यूनिट नंबर टू में से। ये 10 नंबर का थ्योरी वगैरह डाल सकते हैं सर। थ्योरी में क्या आ सकता है? थ्योरी में आपका रेशो से आ सकता है कि रेशो टर्नओवर क्या होता है, ये सब पूछा जा सकता है, क्योंकि ये यूनिट 25 नंबर का उन्होंने बनाया। अब मुझे समझ में नहीं आया कि 25 में से किस तरीके से वो डिजाइन करेंगे। हो सकता है आपका यहाँ पे ये भी प्रोबेबिलिटी मैं मान के चलता हूँ, एक सेकंड प्रोबेबिलिटी इस तरीके से हो सकता है, ध्यान दीजिए। फाइनल अकाउंट कैश फ्लो, ठीक है, वर्सेस फाइनल अकाउंट ईपीएस, ये भी बन सकता है, तो दिमाग में ये भी लेके चलना है, क्योंकि फाइनल अकाउंट दोनों जगह दे दे वो, पंद्रह का इधर भी पंद्रह का, तो फाइनल अकाउंट तो कंफर्म आना ही है। कैश फ्लो जो हम चॉइस मान के चल रहे हैं, मे भी पॉसिबल है कैश फ्लो इसके साथ दस नंबर का चिपका दे तो पंद्रह और दस पच्चीस, और यहाँ पे फाइनल अकाउंट एक दे दे पंद्रह का और दस नंबर का एक ईपीएस का सवाल दे दे आपको, ये भी पॉसिबल है आपका, ठीक है ना। तो ये सिनेरियो एक बन सकता है आपका यहाँ पे, ध्यान रखिएगा ये चीज, ठीक है। इसके अंदर यही सिनेरियो बनेगा, एग्जामिनर का यही पॉइंट रहता है कि एक इस पोर्शन से पूछ लो, एक इस पोर्शन से पूछ लो। अब बात करते हैं सर यूनिट नंबर थ्री, सर ये बीस नंबर का है, इसमें है goodwill valuation versus share valuation. ये साहब ये आएगा दस दस नंबर का क्वेश्चन आता है ये मेनली, ये कितने नंबर का क्वेश्चन आएगा? टेन मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। इसके साथ वैल्यू एडिट और प्लस कुछ थ्योरी पार्ट अटैच किया जा सकता है पांच पांच नंबर का, वैल्यू एडिट या थ्योरी पार्ट इसके साथ अटैच किया जा सकता है पांच पांच नंबर का। सर थ्योरी क्या हो सकता है इस यूनिट में से? वैल्यूएशन ऑफ शेयर्स के मेथड्स क्या है, वैल्यूएशन ऑफ गुडविल के मेथड्स क्या है, या आपको पता है इसके अंदर थ्योरी था value edit of financial statement के, हमें सिर्फ एक ही वैल्यू पे ध्यान नहीं देना है, साथ के साथ हमें इकोनॉमिक वैल्यू को भी एडिट करने हैं, और इसके अंदर मेथड्स हैं, मार्केट वैल्यू है, इकोनॉमिक वैल्यू है, और एक दो और मेथड जो भी इसके अंदर गिवन है। तो ये रहेगा हमारा unit number three. Unit number four, इसमें दो चैप्टर हैं, ये रहेगा amalgamation reconstruction versus reconstruction amalgamation, कुछ ऐसे रहेगा। सर ये वाला दस नंबर और ये वाला पांच नंबर, ऐसे सिनेरियो बन के आएगा ये। सर दस नंबर का एमेलगमेशन पहले पार्ट में दे देंगे और रिकंस्ट्रक्शन पांच का, दूसरी साइड दस नंबर का रिकंस्ट्रक्शन दे देंगे, एमेलगमेशन कितने का दे देंगे?
पांच नंबर का दे देंगे। और मे बी इसके अंदर से थ्योरी पूछा जाता है कई बार के थ्योरी एमलगमेशन मैं कह रहा हूं तो एमलगमेशन मतलब प्रैक्टिकल नहीं, थ्योरी भी पूछा जाएगा कि बताइए आपका परचेज कंसिडरेशन का मतलब क्या है, एब्जॉर्प्शन के कितने मेथड है, एमलगमेशन के कितने मेथड है। वो टेन ईयर में सारे थ्योरी आपको गिवन एक बार ओवरव्यू करके जाओगे। ये यूनिट नंबर चार है और सर ये यूनिट नंबर चार कितने नंबर का क्वेश्चन है हमारा, बीस का है, ठीक है। इसमें थ्योरी और ये बीस का है। समझ में आ रही बात आपको? दस दस का भी पूछा जा सकता है आपसे। आगे आ जाते हैं सर यूनिट नंबर फाइव, इसके अंदर आएगा आपका सीएसआर और XBRL versus annual report, board report और कुछ एएस सेगमेंट रिपोर्टिंग, ये पूछा जा सकता है। इसमें इस टाइप के क्वेश्चंस बन सकते हैं। ये चैप्टर भी कितने नंबर का है सर? ये ये भी बीस नंबर का है। तो टोटल मैंने एक जो प्रोबेबिलिटी बन सकता है वो बता दिया। मैं उन बच्चों के लिए ये वीडियो बिल्कुल भी बेनिफिशियल नहीं मानूंगा जिन्होंने पूरा सिलेबस एकदम अच्छे से किया हुआ है, उनके लिए ये नहीं है, वो तो सारा सिलेबस करें। उन बच्चों के लिए ये ले सकते हैं जो कि लास्ट के दस दिन में तैयारी स्टार्ट कर रहे हैं या एग्जाम से पहले जब भी तैयारी स्टार्ट कर रहे हैं और ये भी मानते हैं कि सर हमें इतना बता दो कि हम पास हो जाएं, तो वो कुछ कुछ चैप्टर चूज कर सकते हैं। अब मैं आसान चैप्टर भी बता देता हूं इसमें से कौन कौन से आसान चैप्टर है ताकि आप समझ पाओ। जिस जिसके ऊपर मैं ग्रीन मार्कर लगा रहा हूं वो आसान चैप्टर बनने वाला है और इस साइड से ये आसान है, ठीक है। ईसॉप भी आसान है, मैं एक बार रिवीजन कराऊंगा बहुत जल्दी हो जाएगा। इस साइड से मैं कैश फ्लो को आसान बोलना चाहूंगा क्योंकि आपने ट्वेल्थ में पढ़ा हुआ है, और ईपीएस बहुत आसान है। फाइनल अकाउंट है आसान लेकिन लेंदी है, ठीक है, है आसान लेंदी है। तो जो बच्चा फाइनल अकाउंट करने बैठेगा तो शायद उसको टफ लग सकता है क्योंकि बहुत सारे नोट्स ऑफ अकाउंट बनते हैं। सर इसमें से क्या आसान है? सर ये दोनों ही आसान है, आप करके देखिएगा कोई पता नहीं चलेगा। लेकिन फिर भी सर आसान बताओ तो ज्यादा आसान गुडविल लगेगा आपको, मेरा मानना है। बाकी शेयर में भी ऐसी कोई दिक्कत नहीं थी, सिंपल शेयर्स में निकाल सकते थे। इसके बाद सर एमलगमेशन रिकंस्ट्रक्शन में सर रिकंस्ट्रक्शन ऑलवेज आपको पता है आसान है, अभी हमने खत्म भी किया। इसमें से सर ये थ्योरी का पार्ट है पूरा, तो थ्योरी है तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, आपको बस रीड करना है, याद करना है। तो ये चैप्टर जिसपे मैंने मार्क कर दिए ये आसान है सर, सब पे ही मार्क हो गए, सब पे मार्क नहीं हुए, कुछ एक चैप्टर अभी भी पेंडिंग है जो कि मैं मुश्किल मानता हूं। बाकी बच्चों पे डिपेंड करता है, किसी ने पहले कुछ कर रखा है, किसी ने पहले कुछ कर रखा है। तो आप इसी हिसाब से स्ट्रेटेजी बनाइए, इसी हिसाब से प्लानिंग करिए। मैंने आपको कौन-कौन से चैप्टर रिवीजन में करा दिए हैं, मैंने चैप्टर करा दिए हैं आपको। प्रेफरेंस शेयर कैपिटल हो गया, बोनस हो गया, और कौन सा हो गया, रिकंस्ट्रक्शन हो गया। तीन चैप्टर आपके रिवीजन में हो गए। अब मैं रिवीजन में मैं कराने का अगर सोचता हूं, ये भी मान के चलो अभी रिवीजन ही मान लो ये हो गया आपका। अगर मुझे कोई चैप्टर अभी कराना है तो मैं एक ईसॉप उठा लूंगा, अंडरराइटर के कुछ बच्चों के लास्ट के क्वेश्चन डाउट आ रहे हैं वो कर दूंगा, ईसॉप और अंडरराइटर। और कौन सा चैप्टर उठाया जाए इसमें से, और तो कोई लगता नहीं कि मैं उठा सकता हूं इतनी जल्दी और कम समय के अंदर। देखेंगे, पहला टारगेट इसॉप है और अंडरराइटर। आज शाम को जो क्लास है बच्चों का वो सेगमेंट रिपोर्टिंग ए एस सेवनटीन और ए एस एक और ए एस है हमारा, वो करके खत्म कर देंगे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। यानी आज शाम को आपका पूरी तरीके से सिलेबस क्या होने वाला है, खत्म हो जाएगा। उसके बाद जो भी टाइम मिलेगा, मेरा मन करेगा जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन कराने का, वो मैं बोर्ड पे कराता हूँ, ठीक है ना। बाईस को ऑनर्स का पेपर है और सत्रह को रेगुलर का है। ऑनर्स वालों के लिए तो मैं कुछ ज्यादा क्वेश्चंस कर पाऊंगा और रेगुलर वालों के लिए शायद एक दो क्वेश्चन मैं कम कर पाऊं। लॉ का क्वेश्चन जो इसके अंदर बीआर है, बीआर लॉ के अंदर बिल्कुल सेम है, तो मैं बोर्ड रिपोर्टिंग अभी नहीं कर रहा। बाकी लॉ का भी आज सिलेबस खत्म हो जाएगा। आज क्या क्या हो जाएगा सर, लॉ का शेयर कैपिटल तक हो गया है। लॉ के अंदर आपका लगभग आज वाइंडिंग अप और, अ, डिविडेंड पॉलिसी और एक और है हमारा ऑडिट, जो ऑडिटर क्या होता है वो बिल्कुल खत्म हो जाएगा। छोटे छोटे टॉपिक्स हैं वो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर, नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तो ये वीडियो मैं डाल ही रहा हूं, मैं यूट्यूब पे भी डाल दूंगा आप सभी के लिए, और एप्लीकेशन पे लाइव वाले बच्चे अभी देख ही रहे हैं। तो दूसरा वीडियो मैं बता दूंगा थोड़ा सा, इतना ऐसा मुझे नहीं लगता उसमें से कुछ बड़ा क्वेश्चन आना चाहिए। एक सवाल और कर दूंगा जो टेन ईयर के अंदर करा रखा है, ठीक है ना। तो यूट्यूब पे भी डाल दूंगा और, आ, आपके एप्लीकेशन पे तो लाइव अभी प्रेजेंटली देख ही रहे हो। अगर आपको वीडियो से बेनिफिट मिल रहा है तो चैनल को मैं अगेन कहना चाहूंगा कि आप सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए दोस्तों में, और कोई भी दिक्कत आती है तो आप कमेंट करिए कि आपके क्या प्रॉब्लम है। मैं कमेंट को मॉनिटर करता रहता हूं, देखता रहता हूं, और उन्हीं सभी कमेंट को देखते हुए मैं एक क्लास बनाता हूं ताकि उसमें मैक्सिमम बच्चों का कमेंट सॉल्व हो जाए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।